यूपी से देखी देख रहे हैं, जहाँ इलीगल बिल्डिंग बनती है, वहाँ बुल्डोजर चलता है, क्या तेखी सरकार बुल्डोजर चलाईगी कि नहीं चलाईगी? यूपी से देखी देख रहे हैं, जहाँ इलीगल बिल्डिंग बनती है, वहाँ बुल्डोजर चलता है, क्या तेखी सरकार बुल्डोजर चलाईगी कि नहीं चलाईगी? तो कुछ देर के लिए ही सही, मगर योगी बाबा के बुल्डोजर को सही बता गए अखलेश यादग, और सदन के अपने भाशन में कही इन लाइनों के चलते, अब सोशल मीडिया पर खूप ट्रोल भी हो रहे हैं, जहाँ एक तरफ लोगसभा में बजट सत्र जा रही है, तो दूसरे तरफ उत्तर प्रदेश की विधान सभा में मौनसून सत्र चल रहा है, देश के संसत में बजट पेश हो चुका है और अब उस पर बहस हो रही है, विरोधी पार्टियां इस बजट की मुखालफत भी खूप कर रही हैं, अब क्यूंकि अकलेश करनौट सीट से सभाचनाव जीत कर सांसत बन चुके हैं और अपनी पार्टि के बाकी 36 सांसतों के साथ देश की संसत में जमें हुए हैं, तो वो भी इस चर्चा में शामिल हैं, साथ ही बजट पर चर्चा के लावा, दिल्ली में हुए दर्दनाक कोचिंग सेंटर हाथ से को लेकर के भी, ल योगी बाबा के बुल्डोजर तक कहुँचे और कह दिया कि यूपी में तो अवैद निर्मार पर सीधा बुल्डोजर चलता है, तो ये सरकार बुल्डोजर चलाएगी अन्यूपी से देखने हैं, जहां इलीगल बिल्डिंग बनती है, वहां बुल्डोजर चलता है, क्या पहली बार आखिर अखलेश याडव ने सुविकार कर लिया कि यूपी में घेर कानूनी बिल्डिंग्स पर ही योगी बाबा का बुल्डोजर चलता है, योगी जी हैं तो यकीन है, इसके लावा एक और यूजर ने लिखा, लो भाईयों, आज संसत में अखलेश याडव न पर तसंशा मानी जाए, यानि अखलेश याडव सदन में इन लाइनों को बोल कर कहीं न कहीं ट्रोलर्स के निशाने पर आही गए, न्बी टी ओर लाइन की रिपोर्ट झाल